नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. बात करेंगे Rewari की शहर की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। आपको बता देता हूं कि हर Rewari के अंदर ये रास्ता अब दो साल के लिए बंद कर दिया गया है। आपको बता देता हूँ पूरी खबर। Rewari शहर का जो भाड़ावास रेलवे फाटक है वो अगले दो साल के लिए पूरी तरीके से बंद होने वाला है। मंगलवार से वहाँ रेलवे ओवरब्रिज का जो काम शुरू कर दिया जाएगा। आपको बता देता हूँ कि जो यह रेलवे फाटक है Rewari और शाहजहांपुर राजमार्ग पर पड़ता है। इसके एक सर एक तरफ है Rewari शहर, तो दूसरी तरफ काफ़ी गांव वगैरह हम कह सकते हैं और काफ़ी जगह है जहाँ से मतलब लोगों की आवाजाही रहती है। आपको बता देता हूँ कि ओवरब्रिज बनवाने में मतलब कोई दिक्कत ना हो, इसके चलते अब फाटक को पूरी तरीके से बंद किया जा रहा है। और जो भारी वाहन है जैसे ट्रक वगैरह, बस वगैरह, इनको तो पहले ही रोक दिया था। अब इस फाटक से बाइक, साइकिल कुछ भी नहीं निकल सकेगा। आपको बता देता हूँ कि इसके लिए अब लोगों को दूसरे रास्तों की तरफ जाना पड़ेगा। बात यह भी है कि भाड़ावास फाटक पर जो ओवरब्रिज बनाने की मांग थी वो लोगों की काफ़ी सालों से थी, इसकी फाइल अटकी हुई थी, लेकिन इसी साल की शुरुआत में ओवरब्रिज बनने का जो रास्ता वो साफ हुआ था। इसके चलते कुछ दिन मीटिंग वगैरह हुई और उसके बाद अभी फैसला ले लिया गया है कि मंगलवार से यानी कल से वहाँ पर जो काम शुरू हो जाएगा। और आपको बता देता हूँ कि साठ करोड़ रुपए की लागत से ये ओवर-, ओवरब्रिज का काम शुरू होगा और इसके चलते ये दो हज़ार तेईस में बनकर तैयार हो जाएगा। मतलब दो साल तक अब इस यहाँ पर जो फाटक है इसको बंद कर दिया गया है और ओवरब्रिज बनने के कारण अब यहाँ से आप लोग नहीं जा सकते और आपको देखिए वैकल्पिक जो रास्ते मतलब और जो दूसरे रास्ते वहाँ से जाना पड़ेगा। रामपुरा और बिठवाना होके आप जा सकते हैं। ये दो आपको बता देता हूँ कि वै-, वैकल्पिक मार्ग है, जो भी लोग यहाँ से आते जाते हैं उनके लिए बता देता हूँ, रामपुरा और बिठवाना, यहाँ से अब आप लोगों को आवाजाही करनी पड़ेगी। अ, इससे देखिए थोड़ी प्रॉब्लम तो होगी लोगों को, बच्चों को जो स्कूल जाते हैं, लेकिन ये ओवरब्रिज बनना भी यहाँ पर बहुत ज़रूरी था। इसके चलते अब दो साल तक ये बिल्कुल फाटक बंद रहेगा। Rewari की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि Rewari की न्यूज़ के साथ आप लोगों को ये भी पता चलेगी कि आपके आसपास क्या हो रहा है, सारी बड़ी खबरें। इसी के साथ धन्यवाद।